Hello everyone, I hope you all are fine. So in this video I am going to tell you, basically हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं semester third sem three economic honours का आ, मैं advance M M E advance M M E का जो चैप्टर आ रहा है ये chapter number eighteen which is our constrained optimization. Constrained constrained का मतलब होता है किसी एक बाउंड्री तक, किसी एक लिमिट तक, ठीक है, किसी भी एक बाउंड्री, किसी भी एक लिमिट तक किसी भी एक फंक्शन को ऑप्टिमाइज़ करना। ऑप्टिमाइजेशन मिनिमम भी हो सकता है, यानी किसी फंक्शन को आप मिनिमम भी कर सकते हो और किसी फंक्शन को आप मैक्सिमम भी कर सकते हो, ठीक है। सो कंस्ट्रेंट OPTIMIZATION में हमारा बाउंड किसी भी, यानी कि अगर हम इन दोनों को टोटल मिला के, जैसे मान लो एक फंक्शन है एफ एक्स वाई, उस पर हमारा एक कंस्ट्रेंट लगा है, ठीक है, तो उसको उस बाउंड्री के अंदर अंदर उसकी क्या मैक्सिमम वैल्यू होगी इस एफ एक्स वाई की, वही होता है कंस्ट्रेंट OPTIMIZATION। मतलब किसी भी बाउंड्री के अंदर किसी भी एक फंक्शन को या तो मिनिमाइज करना या मैक्सिमाइज करना, यही होता है हमारा कंस्ट्रेंट OPTIMIZATION, ठीक है। जैसे मान लो आपका कोई भी फंक्शन है like x y, f x y equal to x y, ठीक है, ये दिख रहा होगा f x y equal to x y, तो हमें इसको ऑप्टिमाइज करना है। हमें ये नहीं पता मिनिमम निकलेगा या मैक्सिमम निकलेगा, that we will discuss further कि कैसे पता लगाते हैं मिनिमम निकलेगा या फिर मैक्सिमम। सो OPTIMIZATION है तो यानी कि मिनिमम वैल्यू भी निकल सकती है और मैक्सिमम भी निकल सकती है। तो इसको किसी एक कंस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट के रिस्पेक्ट में, और वो कंस्ट्रेंट क्या है, वो कंस्ट्रेंट है जी एक्स वाई, ठीक है, वो भी एक फंक्शन होगा एक्स और वाई का। लाइक like, मुझे इस फंक्शन को ऑप्टिमाइज करना है with respect to g x y equal to x plus y equal to two, इसके रिस्पेक्ट में मुझे ऑप्टिमाइज करना है, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे होंगे एंड ये एक इकलौती ऐसी वीडियो हो रही होगी जिसमें आपका eight, 18.1 एंड 18.2 दोनों के कंसेप्ट को हम कवर कर लेंगे एक एक क्वेश्चन के थ्रू। आपका क्वेश्चन कुछ इस फॉर्मेट में दिया जाएगा। 18.1 की अगर मैं बात करूं कि हमें मैक्सिमाइज करना है, हमें मैक्सिमाइज करना है फंक्शन को विद रिस्पेक्ट टू एक कंस्ट्रेंट। जी एक्स वाई क्या है यहाँ पर, कंस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट यानी कि बाउंड्री, ठीक है। सो इस तरीके के फॉर्मेट में आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे। 18.1 का हम अभी यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आप अगर ये वाली जो मैंने अभी बुक आपको दिखाई थी, ये बुक है आपकी सिटसेटर हैमंड की, ठीक है। एंड इसका जो भी आपका सेमेस्टर थर्ड में सिलेबस आ रहा है उसका पीडीएफ मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है, टेक्स्ट बुक, टेक्स्ट बुक का पीडीएफ, वहाँ पे जाके आप इसको एक्सेस कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, देखो वो क्या कह रहा है, इसको हम फर्स्ट क्वेश्चन को करेंगे और उससे इसी तरीके से आपके सारे क्वेश्चन होते चले जाएंगे। यहाँ पर आपका कह रहा है मैक्सिमाइज, फंक्शन को मैक्सिमाइज करना है और किसी एक कंस्ट्रेंट के सब्जेक्ट में है, और कंस्ट्रेंट क्या है हमारा, ये गिवन है, ठीक है। तो हम इसको राइट डाउन कर लेते हैं।
ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पर राइट डाउन कर लिया है। तो हमें एक फंक्शन को ऑप्टिमाइज़ करना है। ऑप्टिमाइज़ में क्या करना है? मैक्सिमाइज़ करना है। मैंने कि जैसे लेक्चर के स्टार्टिंग में ही बताया था, ऑप्टिमाइजेशन का मतलब होता है मिनिमम भी हो सकता है और मैक्सिमम वैल्यू भी हो सकती है। तो यहाँ पर हमें मैक्सिमाइज करना है, ठीक है। सो देखो इसके कुछ स्टेप्स होते हैं एंड उन्हीं स्टेप्स को हम क्या कहते हैं, नेसेसरी कंडीशंस। नेसेसरी कंडीशंस क्या होती हैं किसी भी एक फंक्शन को with respect to constraint optimize करने के लिए। तो पहली कंडीशन होगी कि जो है इसका स्लोप होगा, slope of f x y वो हमारा इस जी एक्स वाई के स्लोप के बराबर होगा, ठीक है, ये बराबर होगा। ओके, देन हम क्या करेंगे, जो भी इससे रिलेशन आएगा वो इसमें पुट कर देंगे एंड then हमारी वैल्यू हमारी एक्स और वाई की निकल आएगी। लेकिन एक नेसेसरी कंडीशन जो आपको थ्योरी के लिए याद होनी चाहिए, इसकी दो नेसेसरी कंडीशंस होती हैं। एंड पहला, पहली तो हमारी यही होती है कि इसका जो स्लोप है एफ एक्स वाई का वो हमारा जी एक्स वाई के इक्वल होना चाहिए। ये तो हमारी है फर्स्ट कंडीशन। अब हम देखते हैं सेकेंड कंडीशन। सेकेंड कंडीशन हमारी कहती है कि एक्स और वाई की जो भी वैल्यूज़ आएंगी ना वो हमारे lies under constraint, lies under constraint, वो कंस्ट्रेंट के अंदर लाई करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो कंस्ट्रेंट ऑप्टिमाइजेशन का मतलब एक पर्टिकुलर बाउंड्री के अंदर अंदर फंक्शन की मिनिमम या फिर मैक्सिमम वैल्यू। तो ये दो नेसेसरी कंडीशंस आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले स्लोप निकालेंगे। एफ एक्स वाई हमें गिवन है एक्स प्लस वाई, इसका स्लोप अभी हम निकालेंगे। तो इसका स्लोप क्या होगा, minus f dash x upon f dash y, क्योंकि ये इम्प्लिसिट फॉर्म थी, हमने सेमेस्टर सेकंड में पढ़ा था। इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए इसका स्लोप निकालेंगे, ठीक है। So f dash x, f dash x का मतलब वन, यहाँ पर with respect to x, and f dash y यानी कि one with respect to y, यानी कि ये जो हमारा इसका स्लोप आ गया, स्लोप आ गया इसका एफ एक्स वाई का, वो कितना आया, माइनस वन, ठीक है। इसी तरीके से हम जी एक्स वाई का स्लोप निकालेंगे। जी एक्स वाई हमको गिवन है x square plus y equal to one, ठीक है। तो इसका अगर हम स्लोप निकालेंगे तो क्या आएगा हमारे पास में, with respect to minus g g dash x और जी डैश वाई, जैसे कि इसमें करा, ठीक है। तो जी डैश एक्स कितना आ जाएगा, टू एक्स अपॉन में, और ये विद रिस्पेक्ट टू वाई है तो वाई हमारा वन है, विद रिस्पेक्ट टू वाई है तो यहाँ पर खाली वाई है, तो इसका डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, वन, ठीक है। सो इस तरीके से हमने इन दोनों के स्लोप निकाले। अब क्या करना है, एक नेसेसरी कंडीशन को फुलफिल करते हुए ये और ये हम क्या रख देंगे, इक्वल्स टू में रख देंगे, ठीक है। सो इक्वल्स टू में रखेंगे, यहाँ लिखेंगे फर्स्ट और ये सेकंड, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे फर्स्ट इक्वल टू सेकंड, तो ये हो जाएगा minus one equal to minus का टू एक्स, यानी one by two equal to x.
ये आ गई हमारी एक्स की वैल्यू, ठीक है। अब इस एक्स की वैल्यू को हम इस कंस्ट्रेंट में पुट कर देंगे और इससे हमारी वाई की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो वो कंस्ट्रेंट क्या था, x square plus y equal to one, x की वैल्यू पुट करेंगे तो जाएगा one by four, one y equal to one, y equal to one minus one by four यानी कि थ्री बाय फोर, यानी कि एक्स की वैल्यू क्या आ गई वन बाय टू और वाई की वैल्यू आ गई थ्री बाय फोर, यानी कि वन बाय टू और थ्री बाय फोर ऐसे पॉइंट्स हैं within the constraint, within the constraint जो इस फंक्शन को मैक्सिमाइज कर रहे हैं। सो इस तरीके से सारे क्वेश्चन इस एक्सरसाइज के हो रहे होंगे। अब हम सेकेंड एक्सरसाइज पे बढ़ते हैं, उसके अच्छे से कंसेप्ट को क्लियर करेंगे पहले, जैसे हमने इसका करा, देन उसका एक सैंपल क्वेश्चन देख रहे होंगे। ठीक है, एक न्यू कंसेप्ट आता है, वो होता है हमारा Lagrangian multiplier method.
एक्सरसाइज में
Lagrangian multiplier method, तो एक तरीके से एक बार बुक में देख लेते हैं। देखो 18.2 the Lagrangian, the Lagrange multiplier method. तो देखो किसी भी फंक्शन को मैक्सिमाइज करने के लिए जो पहला तरीका मैंने आपको बताया, सबसे पहले तो जो फंक्शन है एंड जो कंस्ट्रेंट है उन दोनों के स्लोप को इक्वल रख दिया, जो उनका रिलेशन आया एक्स एंड वाई की फॉर्म में उसको कंस्ट्रेंट में पुट करके एक्स और वाई की डेफिनेट वैल्यू निकाल ली। तो एक तरीका तो ये है किसी भी फंक्शन की मिनिमम या फिर मैक्सिमम वैल्यूज़ को निकालने का, ठीक है, यानी कि जिस पॉइंट पे वो फंक्शन मिनिमम या फिर मैक्सिमम वैल्यू को अटेन कर रहा है। अब हम आते हैं लैग्रांज मल्टीप्लायर मेथड पे। लैग्रांज मल्टीप्लायर मेथड में हम क्या करेंगे देखेंगे फटाफट। लैग्रांज मल्टीप्लायर मेथड भी एक फंक्शन को मैक्सिमाइज एंड मिनिमाइज करने का एक तरीका होता है, जैसे हमने फर्स्ट एक्सरसाइज में पढ़ा। तो इसमें देखेंगे, देखो हमारे दो, दो हमारे फंक्शन होते थे, एक एफ एक्स वाई एक जी x Y. F x Y हमारा होता था जिस फंक्शन को मैक्सिमाइज या फिर मिनिमाइज करना है, और जी एक्स वाई होता था हमारा कंस्ट्रेंट, ठीक है। और इस फंक्शन को हम एक नाम दे देते हैं, उसको कहते हैं ऑब्जेक्टिव फंक्शन, जिसको हमें मैक्सिमाइज और मिनिमाइज करना होता है, ठीक है। सो इसके लिए हम लैग्रांज मल्टीप्लायर का जब मेथड लगाएंगे तो इसके लिए हमारा एक तकनीक होती है, एक टेक्निक, एक पर्टिकुलर स्टेप्स चलते हैं लैग्रांज मल्टीप्लायर लगाने के लिए। देखो हम सबसे पहले इसका स्लोप निकालते थे f dash x upon f dash y, ठीक है, इसका स्लोप ये होता था। एंड इसका स्लोप क्या होता था, जी डैश एक्स और जी डैश वाई, माइनस का साइन कट जाएगा, ठीक है, यहाँ पर भी आएगा और यहाँ पर भी, तो मैंने इग्नोर कर दिया है, ठीक है। सो इसका स्लोप ये और फिर हम इन दोनों को बराबर रख देते थे। अब लैग्रांज में ये हमारा लैम्डा के इक्वल होगा, लैम्डा, जिसको लैग्रांज, लैग्रांज मल्टीप्लायर का नोटेशन ही क्या होता है, लैम्डा होता है, तो ये लैम्डा के इक्वल होगा, ठीक है। सो, अ, अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो देखो ये अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो एफ डैश एक्स यहाँ पर आके जी डैश एक्स हो जाएगा और ये वहाँ जाके एफ डैश वाई हो जाएगा, जी डैश वाई, ठीक है। सो अब ये और ये दोनों इंडिविजुअली लैम्डा के इक्वल होंगे, ठीक है। जैसे f dash x equal to lambda g dash x और ऐसे ही f dash y equal lambda g dash y, ठीक है, सो इस तरीके के रिलेशनशिप्स को फॉलो करेंगे। अब जो किस तरीके से, ये तो था बेसिक, ठीक है। अब इस तरीके के क्वेश्चन को, यानी कि अगर किसी भी फंक्शन को हमें मैक्सिमाइज करना हो with the help of Lagrangian method, Lagrange multiplier method, दो तरीके के मेथड होते हैं। एक तो फर्स्ट एक्सरसाइज में जो हमने करा सिंपल वाला, दोनों के स्लोप निकालो, इक्वल रख दो, जो इक्वेशन आई उसको कंस्ट्रेंट में पुट कर दो और एक्स और वाई की वैल्यू निकालो। इसमें हमें सबसे पहले जो करना होता है वो करना होता है सेटअप ए लैग्रांजियन फंक्शन। हमें एक लैग्रांज फंक्शन को सेटअप करना है, ठीक है। उस लैग्रांज फंक्शन को सेटअप करने के बाद फिर निकालने हैं determine the first order derivatives. First order derivatives हमें निकालने हैं। देन उन फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव्स से जो भी हमारी इक्वेशंस बनती हैं उनकी हेल्प से हमें वैल्यूज़ निकालनी है, ठीक है। डिटरमाइन स्पेसिफिक वैल्यूज़, किसकी भी निकले, एक्स और वाई की निकले, लैम्डा की निकले, पहले वो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो अभी उसको हम करने वाले हैं एक सैंपल क्वेश्चन की हेल्प से, तो देखेंगे। तो जो क्वेश्चन मैंने फर्स्ट एक्सरसाइज में लिया था वही क्वेश्चन मैंने अब भी ले लिया है एंड इसी क्वेश्चन को मैं आपको लैग्रांजियन मल्टीप्लायर मेथड से मैक्सिमाइज करके दिखाऊंगी, ठीक है। सो एक क्वेश्चन को करने के दो तरीके हमें आ जाएंगे। फिर देखो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेटअप है लैग्रांजियन फंक्शन। फर्स्ट स्टेप यही था। तो लैग्रांजियन, लैग्रांजियन का जो नोटिफिकेशन, जो लैग्रांजियन का जो नोटेशन होता है वो होता है ऐसे एल बनाते हैं और यहाँ लिखते हैं L X Y. L X Y यानी कि लैग्रांजियन फंक्शन, एक्स वाई यानी नोटेशन ऑफ अ फंक्शन। तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, एफ एक्स वाई जो भी है minus lambda g x y minus का सी। ये लैग्रांजियन फंक्शन का फॉर्मूला होता है, याद कर लेना, ठीक है। एफ एक्स वाई की जगह रखेंगे एफ एक्स वाई की जो वैल्यू है, माइनस लैम्डा की जगह रखेंगे लैम्डा और g dash x, g x y की जगह रखेंगे ये एक्स स्क्वायर प्लस वाई, और यहाँ पे सी क्या है, constant, constant value, constant, constant तो ये पूरा है, कांस्टेंट वैल्यू है वन, ठीक है, तो माइनस वन। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, जाएगा lambda x square minus lambda y plus का लैम्डा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा लैग्रांजियन फंक्शन यहाँ पर बन गया है। अब इसका हम क्या निकालेंगे, सेकंड स्टेप में क्या निकालना था, first order derivative. First order derivative with respect to x and with respect to y, यानी L dash x with respect to x निकलेगा तो one minus two lambda x, ऐसी L dash y with respect to y यानी वन माइनस लैम्डा, ठीक है। सो इन दोनों को रखेंगे ज़ीरो के इक्वल। फिर हमें क्या करना है, देखो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू निकल रही है, यहाँ से लैम्डा आ गया वन। अब इस लैम्डा को हम फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देंगे, ठीक है। तो put lambda equal to one in first, तो ये हो जाएगा two minus two x equal to zero, यानी एक्स की वैल्यू आ गई वन बाय टू। अब हमें लैम्डा की वैल्यू पता लग गई, एक्स की वैल्यू पता लग गई, एंड अब इसकी मदद से अगर इस वैल्यू को हम कंस्ट्रेंट में पुट कर दें, अगर एक्स की वैल्यू मैं कंस्ट्रेंट में पुट कर दूं, put x equal to one by two in constraint, तो हमारा क्या आ जाएगा? One by four plus y equal to one, यानी y equal to three by four. यानी अब हमारी सारी वैल्यूज़ निकल गई। अब हमारी सारी वैल्यूज़ निकल गई, वन बाय टू भी निकल गई, थ्री बाय फोर भी निकल गई और लैम्डा भी। और इसको फिर हम अंत में, जैसे उस क्वेश्चन में हमने लिखा था ना, उस क्वेश्चन में हमने लिखा था ये खाली एक्स और वाई की वैल्यू। अब इसमें हमने लैम्डा भी निकाला है चूंकि, तो इसमें लैम्डा भी लिखेंगे। फाइनल आंसर में क्या लिखेंगे? एक्स की value one by two, y की वैल्यू थ्री बाय फोर और लैम्डा वन। इस तरीके से यहाँ पर आंसर लिखा जाएगा। सो, इस तरीके से हमारा लैग्रांजियन मेथड से क्वेश्चन होते हैं। सबसे पहले लैग्रांजियन फंक्शन को सेटअप करेंगे, देन फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे, देन डिटरमाइन वैल्यूज, देन उनको लास्ट में ऐसे लिख देंगे। सो, इस तरीके से हमारे ये क्वेश्चंस होते हैं। 18.2 का एक यूनिक सा क्वेश्चन मेरे को दिख रहा है जिसको करने की ज़रूरत है, वो भी देखेंगे एक बारी। देखो ये थर्ड क्वेश्चन आपको दिख रहा है, देखो पढ़ो क्या कह रहा है। Solve the following problems by Lagrangian method. Lagrangian method से हमें ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है, वो तो हम कर लेंगे, हमने अभी करा है, ठीक है। And prove in each case that you have found the optimal solution, ये इंपॉर्टेंट है। और हमें उस जो सॉल्यूशन निकलेगा लैग्रांजियन मेथड से, एक्स और वाई की जो वैल्यूज़ निकलेंगी वो हमें प्रूव करना है कि वो ऑप्टिमल वैल्यूज़ हैं। तो उसको करने के लिए एक मेथड होता है इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप जो है वो है लैग्रांजियन मेथड से एक्स और वाई की वैल्यू निकालना। तो फर्स्ट पार्ट में कर रही हूँ, वो मैंने यहाँ पे नोट डाउन कर लिया है, ठीक है। सबसे पहले हम लैग्रांजियन फंक्शन को सेटअप करेंगे, जो क्या होता है f x y minus lambda g x y minus का सी, ठीक है। तो एफ एक्स वाई की जगह रखेंगे यही x square plus three x y plus y square minus lambda g x y की जगह रखेंगे हंड्रेड माइनस, सॉरी ये हो जाएगा x plus y minus hundred, ठीक है, इसकी जगह एक्स प्लस वाई। अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे ज़रा, तो x square plus three x y plus y square minus lambda x minus lambda y plus का हंड्रेड लैम्डा। अब इसको हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो टू एक्स माइनस लैम्डा और ये प्लस थ्री वाई, और एल डैश वाई को जब हम करेंगे तो हो जाएगा two y minus lambda plus का three x equal to zero equal to zero, ठीक है। सो इस तरीके से हमारे ये इक्वेशंस बन रहे हैं। अब इसको मैं थोड़ा सॉल्व करूँगी तो हो जाएगा टू एक्स प्लस का three y equal to lambda और हो जाएगा टू वाई प्लस का three x equal to lambda. इसको मानेंगे फर्स्ट, इसको मानेंगे सेकंड और इन दोनों को कर देंगे डिवाइड। डिवाइड करना होता है, वैल्यू पुट मत करना, ठीक है, डिवाइड कर लो। तो टू एक्स प्लस का थ्री वाई अपॉन में टू वाई प्लस का थ्री एक्स और लैम्डा बाई लैम्डा क्या हो गया वन। अब ये वहाँ जाएगा टू एक्स प्लस का three y equal to two y plus का थ्री एक्स और ये हो जाएगा हमारा वाई इक्वल टू एक्स। तो एक्स इक्वल टू वाई हमारा रिलेशन आया एंड इस रिलेशन को हम रखेंगे कंस्ट्रेंट में। कंस्ट्रेंट क्या है हमारा x plus y equal to hundred. तो मैं सारा क्वेश्चन को एक्स में कन्वर्ट कर रही हूँ, तो two x equal to hundred, x equal to fifty, x equal to fifty तो वाई भी इक्वल टू फिफ्टी, ठीक है। सो इस तरीके से हमारे पॉइंट्स आ गए। अब हमें ये पॉइंट करना है कि फिफ्टी बाई फिफ्टी जो भी आया है ना, वो हमारा क्या है, ऑप्टिमल सॉल्यूशन है। सबसे पहले हमने ये एक्स वाई की वैल्यू निकाली, अब हम लैम्डा की भी निकाल लेते हैं क्योंकि लैग्रांजियन से निकाल रहे हैं ना हम। तो two into fifty plus three into fifty equal to lambda, तो हो जाएगा हंड्रेड, यानी कि टू फिफ्टी हो जाएगा लैम्डा। यानी कि यहाँ पर हम लैग्रांजियन से निकाले थे तो यहाँ पर तीन हमारे आ जाएंगे, एक्स वाई और लैम्डा। तो ये हमारी आ गई। अब हमें ये हमें करना है वेरीफाई कि ये ऑप्टिमल सॉल्यूशन है। तो ऑप्टिमल सॉल्यूशन के लिए हम क्या करेंगे वो देखेंगे। अब हमें इसे प्रूफ करना है कि ये जो हमारा फिफ्टी फिफ्टी टू फिफ्टी निकला है वो हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन है। तो सबसे पहले हमें पता है कंस्ट्रेंट क्या है, x plus y equal to hundred, और जो फंक्शन है वो हमें गिवन है x square plus three x y plus का वाई स्क्वायर। अब हम क्या करेंगे, इसमें से किसी एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल लेंगे। मैं एक्स की निकाल, मैं वाई की निकाल रही हूँ एक्स की टर्म्स में, तो ये आ गया। अब इस वैल्यू को हम इसमें पुट कर देंगे, एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स वाई की जगह hundred minus x plus hundred minus x का होल स्क्वायर। अब इसको हम क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। तो ये हो जाएगा three hundred x minus three x square plus का एक दो तीन चार प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का टू हंड्रेड एक्स। ठीक है, थोड़ा और सिंप्लीफाई करने की कोशिश करेंगे। ये हो जाएगा माइनस का टू हंड्रेड माइनस का हंड्रेड माइनस का एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा हंड्रेड एक्स और प्लस का चार जीरो। ठीक है, इस तरीके से हमारा आ जाएगा। ये हमारा क्या है अब एफ एक्स वाई। अब इसको पूरा एक्स में हो गया, अब इसको पूरा एक्स के रिस्पेक्ट में हम कर देंगे डिफ्रेंशिएट। तो माइनस का टू एक्स प्लस का हंड्रेड उसको रख देंगे ज़ीरो के इक्वल, यानी एक्स हमारा क्या आ जाएगा इससे फिफ्टी, एक्स आ गया फिफ्टी, इस वैल्यू को हम रखेंगे यहाँ पर तो हमारा वाई भी आ जाएगा फिफ्टी। तो यानी कि ये जो फिफ्टी बाय फिफ्टी है ना, ये हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन है, ये हमने वेरीफाई कर दिया, हैंस वेरीफाइड। क्योंकि हमारा जो लैग्रांजियन मेथड थे उससे भी हमारा फिफ्टी बाई फिफ्टी, फिफ्टी और फिफ्टी आ रहा था, और हमारा सिंपल वेरिफिकेशन वाले मेथड से भी फिफ्टी बाई फिफ्टी आ रहा है। सो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। सो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। एंड इस तरीके की सारी videos, conceptual videos with questions, advancedMME की सेमेस्टर थर्ड के ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट्स की इसी चैनल पर अपलोड हो रही होंगी। So please stay tuned.